अभी आप देख रहे हैं पुरानी वाली अपाची जिसमें आपको किक लगा हुआ दिखाई देगा साफ तौर पे। तो ये पुरानी वाली अपाची है जिसमें आपको एफआई नहीं मिलता था, उसमें कार्बोरेटर सिस्टम मिलता था। अगर आप स्क्रीन पे इस समय देख रहे हैं तो आपको दिख रहा होगा ये कार्बोरेटर सिस्टम है, फ्यूल गेज मिलता था जिसमें आपको ऑन ऑफ या रिजर्व वगैरह का सिस्टम मिलता था। तो उस वक्त बैटरी लगी होती थी, सेल्फ भी मिलता था, किक भी मिलता था। अगर हमारी बैटरी में प्रॉब्लम आ जाती थी, हम बाइक ऑन नहीं कर पाते थे, तो उस वक्त हम किक का इस्तेमाल कर लेते थे। या फिर ठंडियों में बाइक सुबह सुबह ऑन नहीं होती थी तो ज़्यादातर मैकेनिक इस चीज़ को बोलते थे कि पहले किक से स्टार्ट करिए, फिर दिन भर सेल्फ का इस्तेमाल करिए। लेकिन जैसे ही बी एस सिक्स अपडेट आया, इसके बाद जैसे ही अपाची नई वाली आई उसमें से किक कंपनी ने हटा दिया। बहुत सारी शिकायतें हुई, बहुत सारे भाई लोगों ने इस चीज़ को बोला कि सब ठीक था लेकिन किक नहीं हटाना चाहिए था। उनको ऐसा लगता था, लगेगा किसी को भी लगेगा, नो डाउट, मुझे भी लगा कि यार किक हटा दी गई तो इससे दिक्कत हो जाएगी, अगर बाइक ऑन नहीं होगी सेल्फ से तो, तो ठेला मतलब पीछे से ठेला वेलना पड़ेगा, बहुत सी दिक्कतें होंगी। तो इसकी वजह से मतलब बहुत सारे शिकायतें हुई। लेकिन जो नया अपडेट आया 2022 में इस वक्त, ठीक है, तो इसको लेके बहुत सारे ये दावे थे कि शायद किक वापस आ सकती है। लेकिन मैं आपको स्पष्ट तौर पे बता दूं, इस समय स्क्रीन पे आप नई वाली अपाची देख रहे हैं जो कि 2022 मॉडल है और इसमें बहुत भारी बदलाव कंपनी ने किए हैं। एलईडी लाइट दे दी है, फुली डिजिटल मीटर कंसोल, पीछे टेल लैम्प एलईडी दे दिया है, लेकिन सब कुछ दिया लेकिन किक नहीं दिया है, ठीक है। किक अभी भी कंपनी नहीं दे रही है, किक हटा चुकी है। तो आप श्योर हो लीजिएगा कि अभी आपने अगर आदत नहीं डाली है बिना किक की तो अब आपको आदत डालनी पड़ेगी, क्योंकि ज़्यादातर बाइक्स में से किक हटाई जा रही है। और इसके पीछे की वजह मैं बता दूं, पहली चीज़ तो ये है कि इनमें आपको अब एफआई सिस्टम कंपनी प्रोवाइड कर रही है। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें भारी बदलाव अंदर से किए गए हैं, जिसकी वजह से बैटरी की जो पावर पहले मिलती थी उससे ज़्यादा पावर करी गई है। साथ ही साथ जो अंदर की वायरिंग है उसे बहुत ज़्यादा अपग्रेड किया गया है। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि कभी भी सेल्फ में कोई प्रॉब्लम ना आए, बैटरी में कोई प्रॉब्लम ना आए, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कंपनी ने ये अपडेट्स वगैरह दिए हैं, ये सारी चीज़ें करी हैं। तो अब आपको आदत डालनी ही पड़ेगी। अब दूसरा काला सच इसका ये है कि देखिए, अगर आप जो है बैटरी मेंटेनेंस का ध्यान नहीं देंगे, ठीक है, आप अपने बाइक को सेल्फ से ऑन कर रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, कुछ दिनों बाद आपने ध्यान देना थोड़ा सा बंद कर दिया, जाहिर सी बात है बिजी लाइफ है, इंसान इतना ध्यान नहीं दे पाता है। तो जैसे स्टार्ट करने में प्रॉब्लम आएगी, बिना कहे आपको मैकेनिक के पास जाना ही पड़ेगा, आपको बैटरी या तो चेंज करवानी पड़ेगी या तो फिर कुछ पैसे दे के इस बैटरी को दोबारा रिचार्ज करवानी पड़ेगी। बहुत से ऐसे प्रोसेस हो जाएंगे। पहले क्या होता था कि बैटरी में अगर प्रॉब्लम आ जाती थी तो हमारे पास किक रहता था, हम महीनों दो महीने बिना सेल्फ के भी जो है रगड़ देते थे, जहाँ मर्जी आता था किक से ऑन कर लेते थे, लेकिन भुर्र निकल जाते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं होती थी। लेकिन अब आपको ऐसा नहीं है। तो देखिए, काला सच है ये कि कंपनियां ज़्यादातर किक हटा रही हैं। तो मैं तो ये कहूँगा कि इतना अपग्रेड नहीं आपने कर दिया है कि मतलब सब कुछ, कभी भी कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी सेल्फ की और हमें कभी किक की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। एक ना एक समय कभी ऐसा लगता है कि यार ऑन नहीं हो रही है, अगर किक होता तो एक बार ट्राई करते तो शायद ऑन हो जाती, ठीक है। तो ये भी है। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूँ, कि vibration. तो vibration के लिए मैं एक छोटा सा क्लिप आपको दिखा दे रहा हूँ। ये क्लिप आप देखिए जिसमें आपको जो ग्लास छोटी सी रखी हुई दिख रही है, ये vibration की वजह से गिर जा रही है। इसमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेट vibration आपको दिख रहा होगा, अंदर पानी छलक रहा है पूरी तरह से। तो मैं आपको क्लियर कर दूँ कि जो पहले अपाची में vibration मिलता था उससे थोड़ा सा कम vibration मिलेगा। अब ऐसा नहीं है जैसे कि पल्सर एन एस वन सिक्सटी में अगर आप देखेंगे तो बहुत कम vibration मिलता है, उतना कम vibration अभी भी अपाची में नहीं हुआ है। Vibration आपको महसूस करना ही पड़ेगा, लेकिन इतना नहीं है कि आपके हाथों को जर्क कर दे। और vibration ये नाम के लिए होता है, तो आप परेशान मत होइएगा, बिल्कुल टेस्ट राइड लेकर देख-, देखिएगा। अगर आपको दिक्कत होती है तो फिर कोई बात नहीं, लेकिन दिक्कत इससे कोई नहीं होती है क्योंकि बाइक चलेगी तो हिलेगी ही, जाहिर सी बात है। तीसरी चीज़ मैं बता दूं, इसका मेन हेडलैम्प जिसको लेके आपके बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि इसका उजाला कैसा है, तो अगर आपने वन सिक्सटी फोर वी जो है उसका उजाला अगर आपने देखा होगा तो आपको पता हो, हो जाना चाहिए कि इसका भी सेम उजाला आपको मिलेगा। और मैं अपनी तरफ से बता दूं, बहुत बढ़िया उजाला है। अगर आपको एलईडी की आदत नहीं है तो हो सकता है आपको अच्छा ना लगे शुरुआत में, लेकिन अगर आपको एलईडी की आदत है, आपके घर में कोई स्कूटर होगा जिसमें एलईडी लाइट लगी होंगी, जुपिटर हो गया नई वाली, या कोई भी ऐसा होगा जिसमें एलईडी लाइट, क्योंकि आजकल ज़्यादातर स्कूटर्स में एलईडी लाइट्स आ, आ चुकी हैं, ठीक है, तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मस्त उजाला आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस छोटी सी वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था कि आपके बहुत सारे डाउट्स थे इस बाइक को लेके, मैंने जो रिव्यू वीडियो डाला तो उसमें यही सारे सवाल थे, तो मैंने सोचा एक साथ आप लोगों को मैं बता दूँ। और इसमें जो टॉप मॉडल है जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आ रहा है, बहुत जल्दी उसका रिव्यू देंगे जैसे ही शोरूम पर उपलब्ध हो जाएगी। और एक चीज़ ये भी मैं बता दूं कि बहुत सारे भाई लोग ये चीज़ भी पूछ रहे हैं कि उनके शोरूम के पास जब वो जा रहे हैं अपने शोरूम के, जो उनके पास का शोरूम है, तो वो लोग ये चीज़ बोल रहे हैं कि नई वाली अपाची अभी नहीं मिलेगी, कम से कम छः महीने या एक साल लग जाएंगे उनको आने में। तो देखिए इसके पीछे का सच ये है कि उनके पास जो पुराना स्टॉक है वो अभी भी भरा पड़ा है, जिसकी वजह से वो नए वाली को डिस्प्ले नहीं कर रहे हैं, पुराना वाला खाली करेंगे तभी नया वाले को सामने लेकर आएंगे, यही मेन वजह है। तो आप थोड़ा सा इंतजार कर, करना चाहें तो कर सकते हैं, या फिर आप प्री बुकिंग करवा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, मुझे लगता है कि आपके डाउट हो गए होंगे क्लियर। मिलूंगा अगली वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद, जय भारत।